ओम शांति। 27 जून 2023 की साकार मुरली से होमवर्क। Aaj ki Murli se हम लक्ष्य लेंगे, विश्व का मालिक बनने का पुरुषार्थ करना है। विश्व का मालिक बनने के लिए आज दो बातों पर अटेंशन देंगे। रूहानी सच्चा ब्राह्मण की विशेषताएं धारण करेंगे और निरंतर बाप की याद में रहेंगे। रूहानी सच्चा ब्राह्मण, Aaj ki Murli में बाबा ने ये स्मृति दिलाई कि तुम ब्रह्मा की औलाद हो, ब्रह्मा मुख वंशावली ब्राह्मण हो, तुम ब्राह्मण संप्रदाय के हो, तुम ईश्वरीय कुल के हो। इस स्मृति को आज सारा दिन याद रखेंगे, क्योंकि संगम पर बाबा हमें शूद्र से ब्राह्मण बनाते हैं। तो रूहानी सच्चे ब्राह्मण की विशेषता है पवित्रता। जब इस नए जन्म को स्मृति में लाएंगे तो पवित्रता की धारणा स्वतः ही होगी, क्योंकि आत्मा का नया जन्म है, शरीर तो पुराना है, इसलिए अपने को आत्मा निश्चय करना है। जब आत्मा निश्चय करेंगे तो हम पवित्र बन करके पवित्रता की ब्लिस सबको दे पाएंगे। पवित्रता के लिए नॉलेजफुल बन करके भी रहना है, क्योंकि जब हम नॉलेजफुल होंगे तब माया पर भी जीत पा सकेंगे। और इसी तरह जो रूहानी सच्चा ब्राह्मण है उसकी विशेषता है अचल रहना। बाबा ने कहा दुनिया में इस समय तुम्हें पुरानी दुनिया है, लेकिन तुम्हें पुरुषार्थ ऐसा करना है, अपनी अवस्था को ऐसा बनाना है जो कि माया का तूफान भी आए लेकिन तुम्हें हिला ना सके। तो ऐसी स्थिति को बनाने के लिए बाबा ने कहा तुम इस समय संगम पर अचल घर बन जाओ और कोई भी विक्रम नहीं करो। फिर बाबा ने वानप्रस्थ की स्मृति दिलाई कि इस संगम पर ये तुम्हारे 84 जन्म पूरे हुए हैं, अभी ये ड्रामा का अंत है, तुम्हें, तुम निर्वाण धाम के मुसाफिर हो। इस पुरानी दुनिया में जब मनुष्य वानप्रस्थ लेता है तो वो मुक्ति, जीवन मुक्ति की इच्छा के लिए करता है, लेकिन स्वयं बाप हमें आकर के मुक्ति, जीवन मुक्ति दे रहे हैं। तो ये स्मृति रखना है, हम निर्वाण धाम निवासी हैं, हम वानप्रस्थी हैं। तो जो सच्चा ब्राह्मण होगा उसको कहेंगे गॉडली मैसेंजर, वो परमात्म संदेश सबको देगा। तो परमात्म संदेश सबको देने के लिए पहले ये स्मृति में रखना है, हम ब्राह्मण नई दुनिया की स्थापना करने के लिए अब इस ईश्वरीय यज्ञ में अश्व सहित सब कुछ स्वाहा करना है, मतलब इस शरीर को भी स्वाहा करना है। जब हम शरीर को स्वाहा करेंगे, देही अभिमानी स्थिति होगी, फरिश्ता स्थिति होगी, तो इस फरिश्ता स्थिति से पूरे विश्व की आत्माओं को भगवान का मैसेज दे सकेंगे। तो इस तरह ये भी स्मृति में रहे, हम गॉडली मैसेंजर है, हम यज्ञ रक्षक है। तो दूसरी विधि बताई, विश्व का मालिक बनना है तो निरंतर याद में रहना है। उसके लिए बाबा ने कहा कि तुम्हें जितना तुम याद करने का पुरुषार्थ करेंगे उतना आत्मा से खाद निकलती जाएगी, क्योंकि योग एक अग्नि है। तो उठते बैठते चलते फिरते ऐसा पुरुषार्थ करना है कि अवस्था ऐसी हो जाए, अचल हो जाए कि कर्मातीत अवस्था को प्राप्त कर सके। याद से ही तो विकर्म विनाश होते हैं, याद से ही मुक्ति जीवन मुक्ति मिलती है, याद से ही अंतमति सुगति होती है और बाबा से विश्व का मालिक बने का वर्षा लेते हैं। तो याद का आधार Aaj ki Murli में बताया, तुम्हारी निरंतर याद रह सकती है अगर तुम नष्टो मोहा बनेंगे। दूसरी विधि बताई, जितना हमारी पवित्रता की धारणा होगी, क्योंकि बुद्धि स्वच्छ चाहिए याद करने के लिए, जितनी पवित्र बुद्धि होगी, स्वच्छ बुद्धि होगी, ज्ञान की धारणा होगी और नष्टो मोहा होंगे तो बाप की याद रहेगी, क्योंकि याद का आधार भी तो ज्ञान है और याद का आधार सर्व संबंध एक बाप से है। जब सर्व संबंधों का रस, सर्व प्राप्तियों का रस एक बाप से लेते रहेंगे तो निरंतर याद रहेगी, क्योंकि बाबा इस समय आज मुसाफिर के संबंध से आए हैं। बाबा ने कहा मैं हसीन मुसाफिर हूँ, मोस्ट बिलवेड हूँ, मैं एवर प्योर हूँ, मैं तुम, तुम्हें भी हसीन बनाने आया हूँ। वास्तव में तुम भी मुस-, तुम आत्माएं भी मुसाफिर हो, लेकिन काली हो गई हो। मैं तुम्हें गोरा बनाने आया हूँ, तुम्हें खूबसूरत बना करके साथ ले जाने के लिए आया हूँ। तो इस तरह मुसाफिर स्वयं को भी समझना है और बाबा को भी समझना है, तो घर की स्मृति और भविष्य की स्मृति से पवित्र होते जाएंगे। दूसरा, बाप के संबंध से बाबा कहते हैं मैं तुम्हें विश्व की बादशाही देने आया हूँ और टीचर बन करके तुम्हें राजयोग सिखा करके राजाओं का राजा बनाने के लिए आया हूँ। ड्रामा का ज्ञान दिया, ये बना बनाया ड्रामा है। इसके बाद फिर बाबा ने नॉलेज दी, सतगुरु बन करके बाबा हमें दिव्य बुद्धि का वरदान देते हैं और सतगुरु बन करके हमें पावन बना करके साथ ले जाते हैं। तो इस तरह आज प्राप्तियों को याद करेंगे। जब हम पावन बन जाएंगे तब सतयुग में हम बहुत ही नेचुरल शोभा होगी, एक धर्म होगा, एक राज्य होगा और उस समय आत्मा भी प्योर होगी, शरीर भी प्योर होगा। तो ऐसा सुख और शांति हमें अभी बाबा दे रहे हैं। तो जो विश्व का मालिक बनने वाली आत्मा होगी तो उसको तो निरंतर बाप की याद रहेगी और अपने जन्म की स्मृति रहेगी। ओम शांति।